आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends आज हमारा question है कि हमसे पूछा गया है Which of the following can act as reducing agent? पुछा गया है कौन reducing agent के सामें act कर सकता है तो देखिए अगर मैं बात को नो reducing agent की तो reducing agent वो बन सकता है जो which can undergo oxidation है ना? देखिए जो oxidation undergo कर सकता है वो ही reducing agent बन सकता है reducing agent मतलब क्या है? दूसरे को reduce करवाना ठेखिए तो खुद oxidize होगा तो दूसरे को reduce करवा सकता है बेसी कि लिए हमने चेक करना है कि यहाँ पे यहाँ पे जो हमारे पास जो तीन आलालो जो compound है इन तीनों में से कौन act कर सकता है as a reducing agent ठीक है? अच्छा तो देखिए अगर हम यहाँ पे बात करें यहाँ पे पहला option की ठीक है तो देखिए हर एक में सेंटर अटम जो हमारा कोबाल्ट है कोबाल्ट का अटम एक नमर हो जाता है 27 electronic configuration 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d7 यहाँ d7 configuration है ठीक है? अच्छा अगर यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे हमारा कोबाल्ट जो है वह प्लस 2 oxygen state में है तो अगर मालीजी यह प्लस 2 oxygen state में है और यहाँ पे हमारा जाइमोनिया जो है यह एक neutral ligand है तो इसके करने यहाँ पे तो कोई charge impart नहीं होगा तो यहाँ इसका oxygen नमर क्या है प्लस 2 यहाँ इसका oxygen नमर क्या है हमारा प्लस 2 और यहाँ यह तो कुछ है नहीं ठीक है तो देखें यहाँ पर यह तीनों complex की अगर मैं बात करूं तो जो फर्स वला complex है अगर प्लस 2 की अगर मैं बात करूं तो यहाँ कोबाल्ट जो है ठीक है यह बेसिकली अंडर्गो कर सकता है प्लस 2 oxygen state और प्लस 3 oxygen state ठीक है अगर यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो यह यह complex है CO NH3 whole 6 2 प्लस ठीक है यह बेसिकली यहाँ पर से हम लोगों का यह बन सकता है CO NH3 whole 6 3 प्लस और यहाँ पर से एक electron release कर सकता है क्योंकि यहाँ पर आपका यह NS3 जो है यह एक strong field ligand होता है तो जब strong field ligand है तो यहाँ पर हमारा pairing up करवाएगा ठीक है यह D7 configuration में है तो एक दो तीन चार पांच छे साथ ठीक तो यह जो है यह इसके साथ pairing up करवा देगा है ना D7 में यह आपका free electron बच जाएगा जो कि donate out कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर इसे मैं 4S 0 हो जाएगा 3D आपका 3D 6 हो जाएगा ठीक है प्लस 3 oxygen state में यह सब सब तो सेम रहेंगे ठीक है तो उसके इसके लिए यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर आपका 6 है ठीक है यह इसके साथ pair up हो जाएगा यह इसके साथ pair up हो जाएगा तो यहीं भी कुछ free electron बचे करने डोनेट करने के लिए है ना तो यह तो हमारा नहीं बन सकता है यह बन सकता है ठीक है अच्छा इसमें देखते हैं तो यहाँ पर हमारा NH3 hole 4 है ठीक है तो hole 4 जब होगा तो देखें यहाँ पे plus 2 offset state है ठीक है तो 1,2,3,4,5,6,7 ठीक है तो यहाँ पे hole 4 है ठीक है तो देखें यह इसके साथ अपका यहाँ पे आपका NS3 जो है ठीक है यह इसके साथ चल जाएगा ठीक तो यहाँ पे DSP2 बन जाएगा है ना आपका hybridization लेकिन देखेंगा इस particular state में यह जो free electron है यह यहाँ पे से निकल नहीं पाएगा ठीक है तो because of that हम लोग यह हो सकते है कि यहाँ पे यह जो है यह भी act नहीं करेगा और all of this तो होगा है क्योंकि यह दोनों fail हो चुक है तो मारा answer क्या होगा option number A ठीक है तो option number A हमारा correct answer थैंक यू Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 सुपर